नमस्कार, सर्जरी के इस नए टॉपिक में आज हम बात करने वाले हैं एनाटॉमी, पैथोलॉजी, फार्माकोलॉजी, psm को कंबाइन करते हुए benign versus malignant breast lump की कंडीशंस के बारे में। कई बार पेशेंट हमारे पास आती हैं और उन्हें इंश्योर करना होता है कि उन्हें बिनाइन या मैलिग्नेंट कौन सी कंडीशन है, कहां पर उसका ज्यादा लोकेशन है, किस तरीके की उसकी कंसिस्टेंसी है, उन सारी चीजों पर फोकस करते हुए हमें बात करनी होती है। तो ध्यान रहे, अपर आउटर जो क्वाड्रेंट होते हैं वहां पर सबसे ज्यादा ब्रेस्ट के ट्यूमर के डेवलप होने के चांसेस देखे गए हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये एक्सिलरी जो प्रोसेस होती है उसके द्वारा हम कंफाइन कर सकते हैं कि ये अपर आउटर क्वाड्रेंट है। यहाँ पर मस्कुलर टिश्यू ज्यादा पाई जाती है, इसलिए इस हिस्से में सबसे ज्यादा ब्रेस्ट ट्यूमर चाहे बिनाइन नेचर के हों या फिर मैलिग्नेंट नेचर के हों, उनके डेवलप होने के चांसेस देखे गए हैं। इसी तरीके से अगर बात किया जाए सबसे कम कहां पर होता है, तो लोअर इनर क्वाड्रेंट के भीतर सबसे कम चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन सवाल यह आता है कि अगर हमें ब्रेस्ट में किसी पैथोलॉजिकल चेंजेस को समझना है तो हमें एनाटॉमी की भी उतनी बेहतर नॉलेज होनी चाहिए। तो ब्रेस्ट के बारे में जहां पर सबसे ज्यादा चेंजेस होते हैं वो लॉब्यूल्स और डक्ट होते हैं। तो पता रहना चाहिए लॉब्यूल्स एक टारगेट हमारा और दूसरा डक्ट्स के लेवल पर। अगर स्पेसिफाई ना किया जाए तो आमतौर पर जो मैलिग्नेंट चेंजेस होते हैं वो डक्ट्स को सबसे ज्यादा प्रभावित करते हैं। अगर कैंसर की बात होगी तो लगभग 80% जो कैंसरस चेंजेस होते हैं वो डक्ट्स के लेवल पर होते हैं। इसीलिए हमें इसके पूरे के पूरे ट्रैक को बेहतर तरीके से समझना होगा। यहां पर जानना होगा वो लोब्यूल्स कहां पर होती हैं, लोब्यूल्स के भीतर ये जो एसिनाई दर्शाए गए हैं इस तरीके की जो एसिनाई होती है उनके बारे में हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा ये जो आगे की ओर बढ़ते हुए डक्ट के सेल्स हैं उनकी भी बेहतर हमें नॉलेज होनी चाहिए। ये पूरी की पूरी एनाटॉमी जब हमारी जानकारी में होगा तभी हम इन सारी चीजों के बारे में बात कर पाएंगे। तो देखें इसके एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर में जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण पार्ट होता है वो होता है लोब्यूल्स का। यहाँ पर मैं कलर वाइज इसको दर्शाने की कोशिश करूंगा लोब्यूल्स के उस हिस्से को जो हम यहाँ पर अप्रिशिएट कर सकते हैं। ये देखिए एक लोब्यूल, इस लोब्यूल के फाइनल डिटेल्स में जब हम जाते हैं तो इसके भीतर होती हैं एसिनाई। यहाँ पर एसिनाई को दर्शाने की कोशिश की जा रही है। ये एसिनाई आप देख सकते हैं डक्ट्यूल्स या एसिनाई के स्ट्रक्चर को। अब ये एसिनाई ही वो हिस्सा होता है जहां पर सेल्स लगातार मिल्स मिल्क को बनाती हैं, सिक्रीट करती हैं और बाहर की ओर निकालती हैं। तो इन्हें निकालते समय इनको आगे की ओर ड्रेन करने वाला जो पार्ट होता है वो होता है टर्मिनल डक्ट। अब सवाल यह उठता है कि जो सबसे ज्यादा बिनाइन या मैलिग्नेंट चेंजेस होते हैं वो इसी टर्मिनल डक्ट और लॉबुलर यूनिट्स के लेवल पर ही होते हैं, इसीलिए इसको बहुत स्पेसिफिक फोकस करते हुए हमें स्टडी करने की जरूरत होती है। यहाँ पर ये टर्मिनल डक्ट और उसके साथ जो लॉबुलर यूनिट्स है उसके लेवल पर हमें समझना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि यहाँ पर जो भी चेंजेस होते हैं वो बहुत ही ज्यादा हमारे लिए महत्वपूर्ण होते हैं। एस्ट्रोजन के प्रभाव में यही वो रीजन है जहां पर सेल्स लगातार अपने भीतर चेंजेस करके बिनाइन चेंजेस ला सकती हैं या फिर मैलिग्नेंट चेंजेस ला सकती हैं। इसलिए फोकस करिए इस लोब्यूल के पार्ट को और इससे जस्ट बाहर निकल करके निकलने वाले इस टर्मिनल डक्ट्स को। बाकी सारी चीजें उतनी महत्वपूर्ण नहीं होती हैं। अभी हमें इसी लोब्यूल्स, उसके फाइनल डिटेल्स और यहाँ से निकलने वाले टर्मिनल डक्ट, टर्मिनल डक्ट आगे बढ़ता हुआ आप देखेंगे सेगमेंटल डक्ट या फिर इसे ही मेजर डक्ट कहा जाता है, उसके लेवल पर आपको सोचने की जरूरत है। यहाँ पर भी ट्यूमर या फिर बिनाइन चेंजेस हो सकते हैं। ये आगे की ओर बढ़ेगा और आगे बढ़ते हुए ये लैक्टिफेरस डक्ट के रूप में बढ़ता हुआ निकल जाता है। यहाँ पर भी सेल्स लगातार स्ट्रेस की कंडीशन में या हार्मोनल इफेक्ट में ये जो लैक्टिफेरस डक्ट होती हैं इस हिस्से पर लगातार मल्टीप्लाई कर सकती हैं। यहाँ आगे की ओर थोड़ा सा और बढ़ेंगे तो हम इसकी स्ट्रक्चर में देखते हैं जो चेंजेस और एक लेवल पर पॉसिबल हो सकता है वो है यहाँ का लैक्टिफेरस साइनस। यहाँ पर डक्टेसिया जैसी कंडीशंस डेवलप हो सकती हैं। यहाँ पर निप्पल का रीजन आप देख रहे हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि हमारे पास लोब्यूल्स और जो डक्ट्स का जो सिस्टम है ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। यहाँ पर पूरे पूरे पाथ में ये लोब्यूल्स आपने देखा, ये डक्ट्स का डिवीजन जो टर्मिनल डक्ट है या फिर मेजर डक्ट है या उसके बाद मेन डक्ट्स है जिसको लैक्टिफेरस डक्ट कह रहे हैं, यहीं पर सबसे ज्यादा पैथोलॉजिकल चेंजेस होते हैं। अब यहाँ पर कौन-कौन से चेंजेस पॉसिबल हैं उसको वन बाय वन देखने की कोशिश करें तो सबसे पहले आप पैजेट डिजीज के बारे में देखें। पैजेट डिजीज के बारे में कहा जाता है ये डक्टल कार्सिनोमा इन सिटू का सुपरफिशियल मैनिफेस्टेशन होता है, जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। यानी यह भी डक्ट्स में होने वाले चेंजेस के साथ एसोसिएटेड होता है। आगे इस पर हमें डिस्कस करना है। इसी तरीके से निप्पल के आसपास कुछ ऐसी शुरुआती कंडीशंस हो सकती हैं, यहाँ पर पैपिलोमा भी डेवलप हो सकता है। पैपिलोमा कैसा दिखेगा उन सारी चीजों पर मैं आपको बात करूंगा। तो आप देखें ये बिनाइन चेंजेस कहां पर दिख रहा या उससे आसपास के रीजन में एसोसिएटेड चेंजेस हैं। इसके अलावा कुछ एक्सीडेंटल कंडीशंस में यहाँ पर देखिए एक्सीडेंटल कंडीशंस में फैट नेक्रोसिस की घटनाएं भी होते हुए देखी जाती हैं। इसके बाद जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हिस्सा जो हमारे लिए बेहद जरूरी है वो ये है। आप देखें तो ये है लोब्यूल्स का पार्ट। इस लोब्यूल्स के पार्ट में बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। एस्ट्रोजन के प्रभाव में यहाँ पर हो सकता है हाइपरप्लेजिया हो जाए, आप समझ सकते हैं हाइपरप्लेजिया हो सकता है, या फिर अगर स्ट्रेसफुल या फिर जो हार्मोनल चेंजेस अगर जेनेटिक फैक्टर्स के साथ एसोसिएट हो जाएं तो यहाँ पर कैंसर के मामले भी हमें देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा यहीं पर कुछ और बिनाइन कंडीशंस भी होती हैं जिन्हें हम फाइब्रोएडेनोमा और सिस्ट की कंडीशंस के रूप में स्टडी करते हैं। तो यहाँ पर कई सारी चीजें हैं जो दो अलग-अलग रूप में डिवाइड करके स्टडी करने को हमें मिलेंगी। इसमें आगे बढ़ने से पहले ब्रेस्ट की एनाटॉमी की अच्छी नॉलेज हो तभी हम पैथोलॉजिकल चेंजेस और उसके बाद सर्जरी में क्या-क्या चेंजेस होंगे उनके बारे में पता होगा, कैसे फार्माकोलॉजिकल मैनेज करेंगे, क्या होता है इसमें पीएसएम का एस्पेक्ट, उन सारी चीजों पर बात करेंगे। आपको पता होगा पीएसएम में ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। करंटली इंडिया का मेजर कार्सिनोमा का कारण क्या है, BREAST CANCER होता है। तो ये सारी चीजें अब एडवांस हो चुकी हैं, इसलिए हमें कई सारे टॉपिक्स को इंटरकनेक्ट करने के लिए कहा जाता है। अगर देखा जाए तो ब्रेस्ट की एनाटॉमी सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि यहीं पर कैंसर के मामले डक्ट्स और लोब्यूल्स के लेवल पर ही शुरू होते हैं। चाहे वो बिनाइन चेंजेस हों चाहे मैलिग्नेंट चेंजेस हों, उनमें लोब्यूल्स जो एसएनआई के रूप में। आगे बढ़ते हुए टर्मिनल डक्ट्स और टर्मिनल डक्ट्स के बाद मेजर डक्ट, फिर मैंने बताया मेन डक्ट जिसको लैक्टिफेरस डक्ट कहते हैं, आपने देखा था ना। और ये लैक्टिफेरस डक्ट आगे चल करके खुलता है, ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर लिया था। मैंने आपको बताया स्ट्रोमा जो इसके बाद का हिस्सा होता है वो स्ट्रोमा कहलाता है। स्ट्रोमा में चूंकि बहुत ज्यादा पैथोलॉजिकल चेंजेस नहीं होते, यहाँ पर फिलोड ट्यूमर के बारे में हमें पढ़ने का मौका मिलेगा जो स्ट्रोमा में डेवलप होता है। क्या होती है इसकी कंडीशंस, इस पर हम बाद में बात करेंगे। मैक्सिमम जो फोकस होगा, चाहे शुरुआती चेंजेस होंगे या बाद के चेंजेस होंगे, वो इसी लोबुलर और टर्मिनल डक्ट्स के पास के जो सेलुलर चेंजेस होंगे वहीं पर हमें फोकस करना होगा। ये डक्ट सेल्स या फिर जो लोबुलर सेल्स होंगे वहीं पर होने वाले जो चेंजेस होंगे उन्हीं पर हार्मोन्स के प्रभाव और हार्मोन्स के प्रभाव कैसे यहाँ पर एस्ट्रोजन का देखने को मिलता है वो सारी चीजें भी हमारे लिए जरूरी हो जाती है। जैसे नलीपैरस हिस्ट्री में दिया गया होगा या फिर अर्ली मिनार्की लेट मेनोपॉज की हिस्ट्री दी गई होगी, ब्रेस्ट लम्प, इसके अलावा निप्पल के डिस्चार्ज की कंडीशंस और उस तरीके की हिस्ट्री अगर हमारे पास अवेलेबल है तो हमें देखना होगा। इस तरीके के पैथोलॉजिकल चेंजेस को एनाटॉमिकल कोरिलेशन बनाते हुए समझना होगा। आखिर इस तरीके के सेलुलर चेंजेस जो सेल्स का स्ट्रक्चर है वो क्या-क्या बदलाव ला रहा होगा हार्मोनल इफेक्ट्स में या फिर एनवायरमेंटल कंडीशंस में या फिर जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन की वजह से। आगे बढ़ने से पहले एक चीज हमारे दिमाग में होना चाहिए कि जो हमने पैथोलॉजी का बेसिक कॉन्सेप्ट देखा था कि कोई अगर सिग्नल किसी सेल के एनवायरमेंट में पहुंचता है तो वो क्या-क्या बदलाव लाते हैं। तो ये पैथोलॉजी में जो बेसिक हमारी समझ है, कहीं पर भी नॉर्मल सेल्स स्ट्रेसफुल कंडीशन या किसी सिग्नलिंग के वजह से क्या हो सकती हैं, वो एट्रोफीड हो सकती हैं। हालांकि यहाँ पर एट्रोफी के मामले पोस्ट मेनोपॉजल मामलों में होते हैं, उसको हम BREAST CANCER के साथ यहाँ नहीं जोड़ेंगे। लेकिन अगर सिग्नल मिल रहा है तो सेल्स क्या हो सकती हैं, ब्रेस्ट के वो जो ल्यूमिनल सेल्स हैं या फिर वहां की जो स्ट्रोमा है वो हाइपरट्रॉफीड हो सकती है। आप खासतौर पर उस ल्यूमिनल सेल्स और जो टर्मिनल पार्ट, टर्मिनल डक्ट वाले हिस्से हैं वहां पर क्या हो सकता है, हाइपरट्रॉफी। इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल हो सकता है? आप कल्पना करें तो एस्ट्रोजन का प्रभाव हो सकता है। कई बार हम यह भी देखेंगे कि वहां पर होने वाले चेंजेस हाइपरप्लेजिया के साथ होते हैं। अगर हाइपरप्लेजिया में सेल लगभग प्रीवियस सेल के जैसा ही है, जैसे देखिए ये सेल और इस सेल के स्ट्रक्चर में कोई बहुत बड़ा चेंजेस नहीं हो रहा है, एटिपिकल चेंजेस नहीं है, मतलब ये सेल लगभग वैसा ही है, तो इस तरीके के हाइपरप्लेजिया के मामलों में आप कहेंगे कैंसर का रिस्क कम है। ये सारी चीजें कब आप कंफर्म कर सकते हैं? बायोप्सी पे। इसलिए जब कोई पेशेंट आती है तो आपको कंफर्म करना होगा उनको कैंसर का आगे फ्यूचर में रिस्क है या नहीं है। इसलिए हम देखेंगे हाइपरप्लेजिया के मामले। इसके अलावा और क्या हो सकता है, वहां पर हो सकता है एनवायरमेंटल चेंजेस की वजह से मेटाप्लेजिया हो जाए, सेल पूरी तरीके से बदल जाए। आप देखिए क्यूबाइडल सेल के कंपैरिजन में अगर ब्रेस्ट के टिश्यू के सेल्स स्क्वैमस शेप में बदल जाएं तो आप जानते हैं ना स्क्वैमस मेटाप्लेजिया इसे कहा जाएगा। आप जानते हैं ना जो नया नाम नए चेंजेस के आधार पर, तो यहां पर जो कहा जाएगा वो स्क्वैमस मेटाप्लेजिया के रूप में हमें देखने को मिल रहा है। ऐसे भी चेंजेस एनवायरमेंटल कंडीशंस बदलने पर पॉसिबल है, लेकिन अगर एटिपिकल चेंजेस ज्यादा हुए तो वो आगे डिस्प्लास्टिक चेंजेस कराते हुए कैंसर डेवलप करा सकते हैं। यही सारी चीजें हम जो पढ़ करके पैथोलॉजी में आते हैं वही सारी बातें यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगी। तो पैथोलॉजी का ये बेसिक कॉन्सेप्ट हमें डिफरेंशिएट करने में मदद करेगा, सर्जरी के उन क्वेश्चंस के बारे में जानकारी देने में मदद करेगा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हमसे लगातार पूछे जाते हैं। तो आप देखें इस ल्यूमिनल एपिथेलियल सेल्स, इसके चारों ओर मायोएपिथेलियल सेल्स जो लगातार जब कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो मिल्क का इजेक्शन पॉसिबल हो पाता है। ये ल्यूमिनल एपिथेलियल सेल्स आपको यहां पर दर्शाई गई हैं। चलते हैं, बात करते हैं उन कंडीशंस को समझने की कोशिश करते हैं जहां पर हम कोई पेशेंट आएंगी ब्रेस्ट लंप की या ब्रेस्ट डिस्चार्ज के, लेकिन हम उन्हें इंश्योर करेंगे कि उनको कैंसर का रिस्क कम है। कितना कैंसर का रिस्क है वो भी सेलुलर चेंजेस के आधार पर ही हम कह पाएंगे। तो कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जहां पर सेल तो डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन कैंसर का रिस्क नहीं होता, जिन्हें हम नॉन प्रोलिफरेटिव चेंजेस कहेंगे, non proliferative benign breast disease कहेंगे। तो इसमें रिस्क जीरो परसेंट होता है। इसमें हम नाम देते हैं फाइब्रोसिस्टिक डिजीज का, और ये पेशेंट को कहेंगे कि यहाँ सेल ग्रो कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है, लेकिन आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर कैंसर बिल्कुल नहीं होगा। तो कौन-कौन से ऐसे चेंजेस होते हैं जहां पर हम पेशेंट को इंश्योर कर सकते हैं कैंसर का रिस्क बिल्कुल नहीं है, ऐसे कौन-कौन से एग्जाम्पल हो सकते हैं। तो बायोप्सी की कैसी फाइंडिंग होगी उसके बारे में हम बात करेंगे। इसके अलावा कई ऐसे होंगे जहां पर नॉन प्रोलिफरेटिव नहीं बल्कि प्रोलिफरेटिव चेंजेस होंगे, यानी यहां पर कैंसर रिस्क है लेकिन कितना है अब उसको देखना होगा। तो आप देखें पहली कंडीशन जहां सेल मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तेजी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, लेकिन उनमें एटिपिकल चेंजेस नहीं है। दूसरी कैटेगरी ऐसी होगी जिसमें सेल तेजी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और उनके भीतर एटिपिकल चेंजेस हो रहे हैं, यानी पहले कंडीशन में रिस्क BREAST CANCER के डेवलप होने का कम होगा, दूसरे में ज्यादा होगा। पहले कंडीशन में टू टाइम्स तक, दूसरे कंडीशन में फोर टाइम्स तक रिस्क होता है। तो यहां पर slight risk up to two x times तक कैंसर के डेवलप होने का रिस्क होगा, जबकि प्रोलिफरेटिव ब्रेस्ट डिजीज जिसमें एटिपिकल चेंजेस होंगे उसमें मॉडरेट रिस्क होगा। अब धीरे धीरे करके चार गुना तक, फोर टाइम्स तक रिस्क यहां पर BREAST CANCER के डेवलप होने का हो सकता है। तो इस तरीके के कौन से एग्जाम्पल बनेंगे उनके बारे में बात करेंगे। अगर ये प्रोलिफरेटिव चेंजेस आगे बढ़ते चले गए तो फिर क्या होगा, तो आप समझ सकते हैं ना, कैंसर डेवलप हो सकता है, कार्सिनोमा इन सिटू, फिर उसके बाद इन्वेसिव कार्सिनोमा। तो वो जो चीजें आपके दिमाग में होंगी वही चीजें होती हैं। अभी भी देखिए सेल्स प्रोलिफरेट कर रहे हैं लेकिन अभी उतने चेंजेस नहीं है, इसलिए कैंसर रिस्क फोर टाइम्स तक है। जब ये कार्सिनोमा इन सीटू यानी लोकलाइज्ड कैंसर में जब बदल जाते हैं तो दस गुना तक कैंसर का फ्यूचर बढ़ जाता है। तो यहां पर अभी हम उनके बारे में बात करेंगे जहां पर बिल्कुल भी कैंसर का रिस्क नहीं होगा, नॉन प्रोलिफरेटिव। उसके बाद मैं प्रोलिफरेटिव के बारे में भी बताऊंगा। नॉन प्रोलिफरेटिव वो होते हैं जिनमें आप पेशेंट को इंश्योर कर सकते हैं कि आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। तो इसमें एडिनोसिस पहली कंडीशन होगी जिसमें एसिनाई या लोब्यूल्स के नंबर बढ़ जाते हैं। कौन होता है इसके लिए फैक्टर? एस्ट्रोजन। आप जानते हैं एस्ट्रोजन के प्रभाव में ये चीजें बढ़ती हैं। एस्ट्रोजन का एक्सपोजर अगर बढ़ रहा है, कैसे आप सोचिए, तो यहां पर एस्ट्रोजन का एक्सपोजर बढ़ रहा है जिसके लिए आप सोच सकते हैं नलिपैरिटी को, अर्ली मिनार्की, लेट मेनोपॉज को, इस तरीके के मामले। क्या ओसीपी लेने से रिस्क बढ़ता है? नहीं, ऐसे मामले नहीं होते हैं। स्मोकिंग से नहीं होता है। तो अब करंटली ये इंश्योर हो चुका है कि स्मोकिंग या ओसीपी के मामले डायरेक्टली एसोसिएटेड नहीं है, लेकिन कुछ चेंजेस करा सकते हैं। क्या हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन कैंसर का रिस्क अब ओसीपी या स्मोकिंग से नहीं रहा गया। डक्ट एक्टेसिया की बात करते हैं तो यहाँ पर लैक्टिफेरस जो डक्ट का नाम मैंने आपको बताया था, वहां पर कई बार सेल्स लगातार मल्टीप्लाई करके डायलेट कर सकते हैं और वो डिस्चार्ज भी कर सकते हैं। तो आप देखें निप्पल से कुछ ब्लैक, सीरस, ब्लडी या फिर ग्रीनिश कलर का डिस्चार्ज। इन सारी चीजों को समझने के लिए आप देखिए ये टर्मिनल डक्टल लोबर यूनिट मैं यहां पर दर्शाने का प्रयास कर रहा हूं, टर्मिनल डक्टल लोबर यूनिट को। और आप देखिए ये है एसिनाई का हिस्सा और उसके मदद से बनने वाला ये लोब्यूल का हिस्सा। तो यहां पर ये आपका हो गया लोब्यूल और यहां पर देखिए मायोएपिथेलियल सेल्स जब ये स्क्वीज करेंगे तो यहां से मिल्क का इजेक्शन पॉसिबल हो जाता है। ये ल्यूमिनल एपिथेलियम की सेल्स थोड़ा सा आपके सामने रखने की कोशिश की गई है। यहाँ पर देखिए मायोएपिथेलियम और ये होती हैं, अब देखिए टर्मिनल डक्ट को दर्शाने की कोशिश की गई, तो टर्मिनल डक्ट जो भीतर का और बाहर का। इसके अलावा मायोएपिथेलियम को दर्शाने की कोशिश की गई है। लैक्टिफेरस डक्ट को आप देखें तो ये लैक्टिफेरस डक्ट यहीं पर डायलेशन हो जाए, उसकी बात डक्ट एक्टेसिया के रूप में देखी जा सकती है, जहां पर डायलेशन होने की वजह से इस तरीके के डिस्चार्ज पॉसिबल हैं। इसके अलावा एपोक्राइन जो मेटाप्लेसिया मैंने आपको बताया था, मेटाप्लास्टिक चेंजेस हो सकते हैं। इसके अलावा फाइब्रोएडिनोमा, एस्ट्रोजन की वजह से लोब्यूल्स बहुत तेजी से ग्रो करेंगे, ब्रेस्ट माउस जिसे हम कहते हैं, इनमें अगर स्पेक्ट्रम इसका थोड़ा वाइड हो सकता है, कई बार इसमें कॉम्प्लेक्स चेंजेस हो सकते हैं। हालांकि फाइब्रोएडिनोमा में अगर एटिपिकल चेंजेस हैं तो आप बिल्कुल इंश्योर करिए कि एस्ट्रोजन का एक्सपोजर होने की वजह से उस यंग फीमेल में ये मामले हैं, ज्यादा घबराने की बात नहीं है। अगर वहां पर सिस्टिक डायलेशन है, जैसे लोब्यूल्स का डायलेशन हो गया, लोब्यूल्स का ही डायलेशन हो जाए, तो वहां पर क्या होगा, तेजी से सेल्स अपना सिक्रेशन निकालेंगे जो सेमी ट्रांसल्यूसेंट फ्लूइड के रूप में हो सकता है। वहां पर अगर वो सेल्स डेड कर जाएं तो फाइब्रोसिस भी वहां पर पॉसिबल है और वहां इंफ्लेमेटरी चेंजेस भी पॉसिबल हो सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है नॉन प्रोलिफरेटिव को फाइब्रोसिस्टिक डिजीज, क्योंकि सेल्स अगर मल्टीप्लाई करती हैं तो सिस्टिक चेंजेस कर सकती हैं, डैमेज होंगी तो फाइब्रोसिस के साथ वो प्रेजेंट कर सकती हैं। कई बार ऐसा भी होगा पेशेंट की हिस्ट्री काफी हद तक हमें कंफ्यूज करती है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं होती है। जब हम आगे के इन्वेस्टिगेशंस करते हैं, जैसे अल्ट्रासाउंड या मैमोग्राफी करते हैं, उसके बाद हम बायोप्सी के लेवल तक जाते हैं तो हमें इंश्योर हो जाना को मिल जाता है कि ऐसा कुछ कंडीशंस नहीं है। तो कैसे हम कहेंगे पेशेंट को, कैसे बताएंगे कि उनको आगे रिस्क नहीं है, इसके लिए एम्स के एक क्वेश्चन को लेते हैं। एम्स में पूछा गया 35 ईयर ओल्ड नलीपैरस फीमेल हैं जिनमें कंप्लेन है, वो कंप्लेन करके आ रही है कि उनको ब्रेस्ट का लंप है। इसके अलावा पाल्पेट करने पर आपको नोडुलर लीजन मिल रहा है, मींस नोडुलरिटी वहां पर फील हो रही है। आपने इन्वेस्टिगेशंस में मैमोग्राफी, आगे मैं मैमोग्राफी के बारे में डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगा, अभी सिर्फ ये समझें मैमोग्राम उनका कराया गया है, मैमोग्राम कराने पर कैल्सिफिकेशन देखने को मिल रहा है। अब सवाल ये मैमोग्राम पर क्या देखने को मिलता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये पूछा जाता है कैल्सिफिकेशन, कैसे कैल्सिफिकेशन वहां पर हुआ, तो इसका जवाब है, इसका आंसर है सेल्स लगातार मल्टीप्लाई की होंगी, मल्टीप्लाई करने के बाद वो डेड कर गई, डेड किए हुए सेल्स पर कैल्शियम जाकर के जमा हो गया, जिसे हम डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन कहते हैं। ये डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन अगर हुआ है तो मैमोग्राफी पर वही देखने को मिल रहा है, लेकिन अभी भी हम इंश्योर नहीं है, दोनों ही ब्रेस्ट में सेल्स मल्टीप्लाई की हैं इसलिए डेड हुए हैं, डेड होने के बाद कैल्सिफिकेशन हुआ, लेकिन अभी हम इंश्योर नहीं है वो बिनाइन है या फिर मैलिग्नेंट है। तो हम क्या कराएंगे, बायोप्सी। तो क्वेश्चन में आगे की लैंग्वेज यही थी कि ब्रेस्ट की बायोप्सी कराई गई जिसमें सिस्टिक डक्टल डायलेशन मिल रहा है। तो इसलिए कहा जाता है ना बायोप्सी पर बेहतर जानकारी मिल गई। तो सिस्टिक डक्टल डायलेशन हुआ और इतना ही नहीं, डक्ट के भीतर जब फाइनल डिटेल्स देखे गए तो जो डक्ट की एपिथेलियल सेल्स हैं उनमें हाइपरप्लेजिया, हाइपरप्लेजिया तो हुआ लेकिन विदाउट एटिपिया, यानी एटिपिकल चेंजेस नहीं है, यानी मैलिग्नेंसी का रिस्क नहीं है। हो सकता है ये जो भी देखने को मिला सेल्स मल्टीप्लाई की, मल्टीप्लाई करने के बाद डेड हो गई, डेड होने के बाद कैल्सिफाइड हुई, क्योंकि आप समझ सकते हैं ना वहां पर न्यूट्रिएंट्स तो उतने पहुंच नहीं पाएंगे जितनी आवश्यकता है, उतनी न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाएगी, इसलिए सेल्स डैमेज होंगे तो कैल्सिफिकेशन हो गया। बाकी कोई ये बायोप्सी ने कंफर्म कर दिया कि सेल्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं लेकिन एटिपिकल चेंजेस वहां पर नहीं है, इसलिए आप अप्रोप्रिएट जो डायग्नोसिस बनाएंगे ऐसे मामलों में क्या बना सकते हैं? क्या वहां पर डक्टल कार्सिनोमा इन सिटू? नहीं भाई, वहां पर सेल्स एटिपिकल चेंजेस के साथ होते अगर पहला ऑप्शन होता तो। दूसरा, क्या वो फाइब्रोएडिनोमा के साथ है? फाइब्रोएडिनोमा एक आप सोच सकते हैं, लेकिन वहां पर ब्रेस्ट माउस या फिर मोबाइल लंप की बात कहते या फिर बड़े लेवल पर पॉपकॉर्न कैल्सिफिकेशन की बात करते, बड़े लेवल पर कैल्सिफिकेशन की बात करते, वो भी नहीं है। तो फाइब्रोसिस्टिक है क्या? बिल्कुल यही फाइब्रोसिस्टिक ही है और आप जानते हैं यहाँ पर आप इंश्योर कर सकते हैं। चौथा ऑप्शन देखें तो ग्रैनुलोमेटस मैस्टाइटिस, यानी ये क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस के साथ बिल्कुल एसोसिएटेड नहीं है, कोई ऐसी हिस्ट्री नहीं है। सी ऑप्शन ही हमारा सही होगा। बी ऑप्शन के बारे में अगर सोचें तो ये ब्रेस्ट लंप, जिसको most common benign breast tumour के रूप में यंग एज की फीमेल में एस्ट्रोजन एक्सपोजर होने की वजह से अचानक से एस्ट्रोजन जो ज्यादा एक्सपोजर होता है यंग एज की फीमेल में, उनमें यह देखने को मिलता है, जिनमें मैमोग्राफी में अगर आपको क्वेश्चन देगा तो कहेंगे पॉपकॉर्न कैल्सिफिकेशन, लेकिन यहाँ पर ऐसा कहा नहीं गया, इसलिए फाइब्रोएडिनोमा नहीं है, मोबाइल लंप नहीं है, वो सारी चीजें नहीं है। तो इसलिए फाइब्रोसिस्टिक डिजीज, जिसको हम फाइब्रोएडिनोसिस भी कहते हैं, आप समझ सकते हैं ना, सिस्ट डेवलप हुआ है, यह भी कंडीशन 25 से 40 इयर्स की एज ग्रुप की फीमेल में देखने को मिलता है, जो most common benign breast disease है, आप ऐसा कह सकते हैं। इसमें एस्ट्रोजन के प्रभाव में आप समझ सकते हैं ना, मेंस्ट्रुअल साइकिल में साइक्लिकल मैस्टेल्जिया, ये एस्ट्रोजन डिपेंडेंट कंडीशन जिसमें साइक्लिकल मैस्टेल्जिया होने की कंडीशन नोडुलरिटी के साथ ऐसे मामले देखने को मिलते हैं। तो पेशेंट अगर बहुत क्लियर नहीं बता रहे तो भी आपको पता होना चाहिए कि इसमें इंश्योर कर देना चाहिए कैंसर नहीं, आपको घबराना नहीं है, इस तरीके की बात हम कह सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हमारे दिमाग में आता है स्मोकिंग या कैंसर के साथ एसोसिएटेड नहीं, वो क्या स्मोकिंग कई बार विटामिन ए की कमी करा करके वहां पर मेटाप्लास्टिक चेंजेस कर सकता है, लेकिन कैंसर नहीं हो सकता है। एम्स में एक अगला क्वेश्चन पूछा गया था, 35 ईयर ओल्ड फीमेल हैं जो हिस्ट्री ऑफ स्मोकिंग 20 सिगरेट्स तक एक दिन में पी जाती हैं, ऐसी बात कही जाती है। और ये कहा गया है कि वो कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसके लिए वो सबसे ज्यादा प्रीडिस्पोज हो सकती हैं। तो उनमें पहली कंडीशन जो हमें स्टडी करना है एक्यूट मैस्टाइटिस है क्या? नहीं, एक्यूट मैस्टाइटिस तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि वो एक्यूट मैस्टाइटिस अधिकतर मामलों में इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस के साथ होती है। फैट नेक्रोसिस नहीं, आगे हम डिस्कस करेंगे, ये ट्रॉमा के बाद फैट नेक्रोसिस होता है, वो आगे हमें स्टडी करने को मिलेगा। ग्रेनुलोमेटस मैस्टाइटिस ऐसा भी नहीं है, क्रॉनिक कोई कंडीशंस नहीं है, ये सिर्फ कह रहे हैं स्मोकिंग। स्मोकिंग के कारण होता क्या है, जो लैक्टिफेरस डक्ट होते हैं वहां पर स्क्वैमस सेल्स, मैंने अभी आपको इमेज में दर्शाया था, जो क्यूबाइडल सेल्स हैं वो स्क्वैमस मेटाप्लेसिया में के रूप में दिख सकती हैं, तो ऐसा पॉसिबिलिटी हो सकता है। तो स्मोकिंग में की वजह से कैंसर का रिस्क नहीं होता है, लेकिन स्क्वैमस मेटाप्लेसिया पॉसिबल है। ओसीपी के मामले में भी कैंसर के रिस्क नहीं होते, ये बात आपको पता होना चाहिए। Breast cancer का रिस्क नहीं होता है। एंडोमेट्रियल कैंसर का रिस्क होता है ओसीपी लेने से, लेकिन BREAST CANCER का रिस्क नहीं होता, रट लीजिए। एम्स में एक और क्वेश्चन, 40 ईयर ओल्ड फीमेल हैं जो क्रॉनिक स्मोकर हैं, उनके कंप्लेन है reddish painful sub areolar mass right breast में। ये थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला क्वेश्चन है, लेकिन स्मोकर हैं इसलिए आप समझ लेंगे कि स्मोकिंग की वजह से ही कुछ ऐसा चेंजेस हुआ है। तो यहाँ पर क्या कंडीशन हो सकती है, most likely she is suffering from. तो हमारे पास ऑप्शन हो सकता है क्या वहां पर ब्रेस्ट का कैंसर हो सकता है, तो स्मोकिंग इतना बड़ा चेंजेस नहीं लाता, ये मैंने आपको बता दिया। पेरीडक्टल मैस्टाइटिस हो सकता है, हो सकता है, कैसे अभी मैं बताऊंगा। सी ऑप्शन देख लेते हैं, क्या फैट नेक्रोसिस नहीं, कोई ट्रॉमा की हिस्ट्री नहीं, तो फैट नेक्रोसिस नहीं हो सकता है। ग्रेनुलोमेटस मैस्टाइटिस नहीं, ये भी नहीं हो सकता, कोई क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस नहीं है यहाँ एसोसिएटेड। तो रेडिश पेनफुल है तो, लेकिन बी और डी में आपको देखना होगा क्रॉनिक स्मोकर की वजह से पेरीडक्टल मैस्टाइटिस के ऑप्शन को। क्यों ऐसा कैसे, तो उसके बारे में आप सोचें। स्मोकर्स के मामलों में देखा गया है कि विटामिन ए की रिलेटिव डिफिशियंसी हो जाती है जो उनके मामलों में स्क्वैमस मेटाप्लेसिया करा देती है। तो स्मोकर्स में क्या होता है, विटामिन ए की कमी होती है जो आगे चल करके स्क्वैमस मेटाप्लेसिया करा देती है।